नमस्कार, आप देख रहे हैं JUS Hindi TV। मेरा नाम है नेहा शुक्ला। ताइवान की प्रमुख कंपनी फॉक्सकॉन और भारत के धातु से लेकर तेल तक का कारोबार करने वाले समूह वेदांता ने मिलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गृह राज्य गुजरात में सेमीकंडक्टर प्लांट लगाने का एक समझौता किया था। लगभग 19.5 अरब डॉलर के इस समझौते को सेमीकंडक्टर उत्पादन के लिए होने वाला दुनिया का सबसे बड़ा समझौता कहा गया। लेकिन सोमवार को फॉक्सकॉन ने एक बयान जारी कर कहा कि वो भारत में वेदांता के साथ अपने संयुक्त उपक्रम को आगे नहीं बढ़ाएगी। फॉक्सकॉन ने कहा कि उसने वेदांता के साथ मिलकर एक सेमीकंडक्टर आइडिया को वास्तविकता में लाने के लिए काम किया, लेकिन अब दोनों ने आपसी सहमति से ये तय कर लिया है कि वो आगे साथ काम नहीं करेंगे। फॉक्सकॉन ने कहा है कि अब पूरी तरह से वेदांता के मालिकाना हक वाली इस इकाई से अपना नाम हटा लेगी। आइए ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्या फॉक्सकॉन के सेमीकंडक्टर समझौते से पीछे हट जाने से भारत को तगड़ा झटका लगा है। Let's decode this question and some more. सबसे पहले दर्शकों के सामने ये ग्राफिक्स की क्या था फॉक्सकॉन और वेदांता का पूरा समझौता। पिछले साल सितंबर के महीने में वेदांता फॉक्सकॉन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के गृह राज्य गुजरात में सेमीकंडक्टर उत्पादन प्लांट लगाने के लिए समझौते की घोषणा की। समझौते के समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे भारत में सेमीकंडक्टर निर्माण की दिशा में अहम कदम बताया। भारत सरकार ने इसके लिए पीएलआई यानी कि उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना भी शुरू की। केंद्र सरकार की प्रोत्साहन योजना करीब 10 अरब डॉलर की है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के एक रिपोर्ट में कहा गया है कि सूत्रों के हवाले से ये कहा गया है कि भारत सरकार की तरफ से पीएलआई दिए जाने में देरी भी इस समझौते के टूटने का कारण हो सकती है। भारत सरकार ने साल 2026 तक सेमीकंडक्टर उत्पादन को तिरसठ अरब डॉलर तक ले जाने का लक्ष्य रखा है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक भारत सरकार की प्रोत्साहन योजना के तहत पिछले साल तीन कंपनियों ने प्लांट स्थापित करने के आवेदन दिए। यह आवेदन Foxconn-Vedanta साझा उद्यम, सिंगापुर स्थित आईजीएसएस वेंचर्स और वैश्विक उद्योग समूह आईसीएमएससी की तरफ से दिए गए थे। आईसीएमएससी की तकनीकी सहयोगी कंपनी टावर सेमीकंडक्टर के इंटेल द्वारा अधिग्रहण के बाद आईसीएमएससी का तीन अरब डॉलर का प्रोजेक्ट फिलहाल लंबित है। वहीं आईजीएसएस की योजना भी लंबित हो गई है क्योंकि कंपनी अपने आवेदन को दोबारा पेश करना चाहती है। भारत ने सेमीकंडक्टर प्लांट लगाने के लिए कंपनियों से अब फिर से आवेदन मांगे हैं। भारत के पास चिप उत्पादन में कोई अनुभव नहीं है और विशेषज्ञों का ये कहना है कि इस सेमीकंडक्टर उत्पादन प्लांट योजना की सबसे बड़ी चुनौती भी यही थी कि इसमें शामिल दोनों ही कंपनियों के पास चिप उत्पादन का कोई खास अनुभव नहीं था। जबकि इस योजना के बारे में जानकारी देते हुए केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने ये तब कहा था कि इलेक्ट्रॉनिक्स के पीछे सबसे अहम चीज होती है सेमीकंडक्टर चिप। पीएम मोदी ने ऐतिहासिक फैसला किया है जिससे सेमीकंडक्टर चिप के निर्माण का पूर्ण इकोसिस्टम भारत में विकसित हो सकेगा।
तो ये पूरा समझौता क्या था हमने अपने दर्शकों के सामने रखा है। और आइए अब ये समझ लेते हैं कि जब फॉक्सकॉन ने डील से हाथ खींच लेने का ऐलान किया है तो इसका असर क्या पड़ने वाला है। कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने कहा है कि वाइब्रेंट गुजरात सम्मेलन में साल दर साल होते रहे ऐसे समझौतों का यही अंजाम होता है। इसी की नकल में उत्तर प्रदेश में होने वाली ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का भी यही अंजाम होगा, चाहे गुजरात मॉडल की बात हो या फिर न्यू इंडिया की, कभी भी प्रायोजित हेडलाइन पर विश्वास ना किया जाए। कांग्रेस के इन आरोपों के जवाब में केंद्रीय तकनीकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखरन ने कहा है कि कांग्रेस, जिसने तीन दशकों तक भारत में इलेक्ट्रॉनिक्स और सेमिकॉन के लिए कुछ नहीं किया, जबकि इसी दौरान चीन आगे बढ़ता रहा, कांग्रेस के इस पर हाय तौबा मचाने से भारत की प्रगति धीमी नहीं होगी। केंद्रीय मंत्री ने यह भी दलील दी है कि ये सरकार का काम नहीं है कि वो ये भी देखे कि दो निजी कंपनियां कैसे और क्यों साथ आती हैं या फिर अलग हो जाती है। दर्शकों को लेकिन यहां पर बताना चाहेंगे कि ताइवान की फॉक्सकॉन कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रॉनिक उत्पादन कंपनियों में से एक है और एप्पल के आईफोन के निर्माण के लिए जानी जाती है। हाल के सालों में ताइवान की ये कंपनी ने सेमीकंडक्टर निर्माण के क्षेत्र में आगे बढ़ने के प्रयास किए हैं। दुनिया भर में सेमीकंडक्टर चिपों का उत्पादन ताइवान जैसे कुछ चुनिंदा देशों तक ही सीमित है। भारत ने देर से ही सही इस क्षेत्र में कदम जमाने की कोशिश की है। फॉक्सकॉन की घोषणा के बाद भारतीय कंपनी वेदांता ने अपने बयान में कहा है कि वो सेमीकंडक्टर उत्पादन को लेकर अपने लक्ष्यों के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है और भारत की पहली सेमीकंडक्टर उत्पादन इकाई को स्थापित करने के लिए अन्य सहयोगियों के साथ बातचीत कर रही है। वेदांता ने अपने बयान में कहा है कि पीएम मोदी के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए उसने अपने प्रयास दोगुने भी कर दिए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इलेक्ट्रॉनिक उत्पादन का नया युग शुरू करने के लिए भारत की आर्थिक रणनीति में सेमीकंडक्टर उत्पादन को शीर्ष प्राथमिकता पर रखा था। भारत सरकार ने इस क्षेत्र में विदेशी निवेश हासिल करने के लिए खास प्रयास भी किए थे। ऐसे में जानकारों ने फॉक्सकॉन के फैसले को भारत की महत्वाकांक्षाओं के लिए एक बड़ा झटका बताया है। तो पहले हिस्से में हमने जाना कि फॉक्सकॉन और वेदांता के बीच जो डील हुई थी वो असल में क्या डील थी, और अब जब फॉक्सकॉन ने इस डील से हाथ पीछे खींच लिया है तो भारत के सेमीकंडक्टर उत्पादन सपने को कितना बड़ा झटका लगा है। इसी के साथ आज डिकोड द कोट्स का यहीं पर करते हैं सफर समाप्त, और फीडबैक देना ना भूलें info at Jus broadcasting dot com पर और Neha at Jus broadcasting dot com पर भी मुझे आपकी फीडबैक का हर रोज़ इंतजार रहता है। अपना ख्याल रखें, नमस्कार।